चलिए अब हम फिफ्थ मेथड समझते हैं, selling straddle based on straddle charts. हम लोग स्ट्रैडल क्यों बेचते हैं? For theta decay, right? So क्या हम स्ट्रैडल चार्ट से कोई सिग्नल मिल सकता है फॉर एंट्री और एग्जिट इन स्ट्रैडल? ये एक स्ट्रैडल का चार्ट है जिसमें स्ट्रैडल प्राइस प्लॉट होता है, which is nothing but call and put का टोटल प्रीमियम। अगर ये ग्राफ नीचे जा रहा है इसका मतलब स्ट्रैडल प्रीमियम में डिके हो रहा है, और अगर ये ग्राफ ऊपर जा रहा है इसका मतलब प्रीमियम इंक्रीज हो रहे हैं और हमें लॉस हो रहा है। और इस ग्राफ पे अगर हम, हम वीवैप लोड कर लेते हैं, वीवैप तो आप लोग सबको पता ही होगा, average straddle selling price for the day. तो वीवैप से हमें ये पता लगता है कि जिस प्राइस पे स्ट्रैडल सेलर ने स्ट्रैडल बेचा है, करंट प्राइस उसके नीचे है या ऊपर चल रहा है। अगर स्ट्रैडल प्राइस वीवैप के नीचे है तो स्ट्रैडल सेलर कंफर्टेबल पोजीशन में है, और अगर ये प्राइस वीवैप से ऊपर है, ट्रेड कर रहा है तो आइदर मार्केट ट्रेंड हो रहा है या तो आईवी में इंक्रीज हो रहा है और स्ट्रैडल सेलर लॉस कर रहा है। अगर ये दोनों सिनारियों में स्ट्रैडल सेलर के लिए फेवरेबल नहीं है, सो ये चार्ट का यूज़ करके हम लोग अपना सिस्टम बना सकते हैं। ये एक डिस्क्रिशनरी मेथड है। इस मेथड में हम लोग स्ट्रैडल का चार्ट ही लोड करते हैं और उसके, उसके बेस पे हम लोग डिसीजन लेते हैं। This is similar to combined premium stop loss method, but इसमें हम लोग थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन यूज करेंगे और रूल्स हमें इसमें हो सके उतने सिंपल रखेंगे। तो इसके रूल कुछ इस तरह से होंगे। तो फर्स्ट थर्टी मिनट हम लोग मार्केट को स्ट्रैडल होने देंगे। 9:45 के बाद आप एटीएम स्ट्रैडल लोड कर लीजिए। वो सेल करने की दो कंडीशन हम लोग रखेंगे। अगर स्ट्रैडल अपने वीवैप प्राइस से नीचे होना चाहिए, वो नीचे चल रहा है तो ही हम लोग सेल करेंगे। एंड सेकंड थिंग इज, जो इंडेक्स, जो इंडेक्स का स्ट्रैडल हम लोग बेच रहे हैं, जैसे निफ्टी या बैंक निफ्टी, वो अपने प्रीवियस डे हाई और प्रीवियस डे लो के बीच में होना चाहिए। इसका मतलब जो आज का प्राइस है वो प्रीवियस डे कैंडल के विथिन ही होना चाहिए। अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होती है तो आप स्ट्रैडल सेल कर सकते हैं। अब ट्रेड में हम एंटर तो हो गए, सो हमें इसमें एक स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा। सिंपलेस्ट वे है कि हम लोग कंबाइंड प्रीमियम पर स्टॉप लॉस लगा दे। सो हम लोग टेन परसेंट यूज़ कर सकते हैं। कंबाइंड प्रीमियम जो भी होता है उस पर हम लोग टेन परसेंट ऊपर स्टॉप लॉस लगा देंगे। एंड इससे थोड़ा डायनेमिक वे होगा कि हम लोग से वीवैप तो हम लोग यूज़ कर ही रहे हैं, तो जब एंटर करते हैं हम लोग वो टाइम पे जो वीवैप है उससे फिफ्टीन या ट्वेंटी परसेंट ऊपर हम लोग स्टॉप लॉस लगा दें। सो जो भी वीवैप प्राइस है उसके ट्वेंटी पॉइंट ऊपर हम लोग स्टॉप लॉस लगा देंगे एंड इसे हम ट्रेल करते रहेंगे वीवैप के साथ। सो इन दोनों में से कोई भी मेथड आप यूज कर सकते हैं फॉर स्टॉप लॉस पर्पस।
Uh, क्या आपको पता है कि आप स्ट्रैडल डायरेक्शनल ट्रेड के लिए भी यूज कर सकते हैं? कैसे, मैं समझाता हूँ। So this is the method जो, अ, डायरेक्शनल स्ट्रैडल हम लोग यूज कर सकते हैं। आप इंडेक्स पे व्यू लेते हैं एंड देन आप डिसाइड करते हैं कि आपको कौन सा स्ट्राइक सेल करना है। सपोज निफ्टी ट्रेड कर रहा है 17,000 पर, और आप जब 17,000 का स्ट्रैडल बेचते हैं, जो एटीएम स्ट्रैडल है उसका डेल्टा ऑलमोस्ट न्यूट्रल है, आप जैसे एक ग्राफ में देख सकते हैं। At same time there are बाकी जो जितने भी स्ट्रैडल ट्रेड कर रहे हैं, जैसे 6900 का या 17,100 का, उनका डेल्टा बैलेंस नहीं होता है, क्योंकि इन सब दोनों स्ट्रैडल में एक स्ट्राइक आईटीएम है। तो आप जैसे अगर 17,100 का स्ट्रैडल लेते हैं तो उसमें, अ, जो पुट साइड है that is ITM, because market अभी 17,000 चल रहा है। आप कंफ्यूज, स्टिल कंफ्यूज, तो चलिए मैं एक एग्जांपल के थ्रू आपको समझाता हूँ। मैं निफ्टी का एग्जांपल लेता हूँ। इस ग्राफ में निफ्टी का चार्ट प्लॉटेड है जो 17,000 पे ट्रेड कर रहा है, और मैंने तीन स्ट्रैडल प्लॉट किए हैं। एटीएम स्ट्रैडल जो 17,000 का है, दूसरा स्ट्रैडल है 16,900 जो लोअर स्ट्रैडल है, जो करंट लेवल के नीचे का स्ट्रैडल है, एंड थर्ड स्ट्रैडल है 17,100 जो अपर स्ट्रैडल है, जो करंट लेवल से ऊपर का स्ट्रैडल है। अब चलिए मैं इनका मूवमेंट निफ्टी प्राइस के साथ देखते हैं। सो मार्केट जैसे ही स्टार्ट होता है, after that, so after starting market हमने से 17,100 का स्ट्रैडल पे फोकस करते हैं। मार्केट जैसे ही ऊपर गया, 17,000 straddle war slightly sideways to उसमें माइनर सा डीके मिल रहा है, लेकिन एट सेम टाइम जो अपर स्ट्रैडल है 17,100 का वो नीचे जा रहा है, एंड जो लोअर स्ट्रैडल है 17,900 का वो ऊपर जा रहा है। दैट मीन्स जब मार्केट बुलिश होता है तो अपर स्ट्रैडल हमारी फेवर में बिहेव करता है, उसमें डीके आता है, एंड लोअर स्ट्रैडल में, अ, यू नो अप मूव आता है, स्पाइक आता है। दैट मीन्स अप मूव में अपर स्ट्रैडल बेनिफिशियल होता है। एंड फिर हमने देखा मार्केट एक पॉइंट के बाद वापस नीचे जाने लगा। तो ये मूवमेंट में हमें एटीएम स्ट्रैडल में थोड़ा डीके मिला, बट आप जैसे देख सकते हैं अपर स्ट्रैडल जो था वो ऊपर जाने लगा एंड जो लोअर स्ट्रैडल था उसमें हमने काफी डीके मिला। So this was not only decay, this was combined with the delta move, क्योंकि इसमें कॉल आईटीएम हो चुका था। Then again market started going up, जहां पे एटीएम स्ट्रैडल में हमें डीके मिला एंड अपर स्ट्रैडल में भी हमें काफी डीके मिला combined with delta moves, but lower straddle ऊपर जाने लगा। तो in nutshell in sideways market, so जैसे साइडवेज मार्केट में हम तीनों स्ट्रैडल में डीके मिल सकता है, बट ये चार्ट से हमें क्या ऑब्जर्व किया that in upper up going markets, uh, lower straddle जो होता है जिसे हम, बेरिश बेरिश स्ट्रैडल भी बोल सकते हैं, वो लॉस देता है हमें, बट जो अपर स्ट्रैडल होता है वो हमें प्रॉफिट देता है। So upper straddle is bullish straddle, lower straddle is bearish straddle and ATM straddle is a neutral straddle. तो ऐसा हम लोग एक यू नो कॉन्सेप्ट मान सकते हैं। So in sideways market naked option buying या सेलिंग करने के बदले आप अगर व्यू बुलिश है तो करंट लेवल से 200 या 300 पॉइंट ऊपर का स्ट्रैडल बेच सकते हैं। अगर व्यू बेरिश है तो आप करंट लेवल से 200 या 300 पॉइंट नीचे का स्ट्रैडल बेच सकते हैं। This is for bank Nifty. और निफ्टी में आप 100 पॉइंट ऊपर या 100 पॉइंट नीचे का स्ट्रैडल यूज कर सकते हैं। इससे अगर मार्केट आपके फेवर में गया तो अपार्ट फ्रॉम थीटा डी के आपको डेल्टा का भी बेनिफिट मिलेगा। यस, बट इसमें कॉस्ट आपको डबल देना होगा, आपको स्लिपेज भी देना होगा क्योंकि आप in the money straddle trade कर रहे हैं। सो आपका कॉस्ट डबल हो जाएगा एज इंस्टेड ऑफ वन लेग आप दो लेग में ट्रेड कर रहे हैं। तो होप आप ये कॉन्सेप्ट समझ गए। ये कॉन्सेप्ट मैं समझा रहा हूँ, आप अगर आपके पास कोई इंडिकेटर है जो आपको डायरेक्शन प्रॉपरली बताता है तो आप उसमें रादर देन गोइंग डायरेक्शनल आप यू नो अपर या लोअर स्ट्रैडल बेच सकते हैं। सो, अगर हम तीनों स्ट्रैडल साथ में सेल करें तो ये ट्रिपल स्ट्रैडल स्ट्रैटेजी बनता है। अब ये स्ट्रैटेजी का एक पॉजिटिव ये है कि साइडवेज मार्केट में तीनों स्ट्रैडल में डीके मिलेगा, अप ट्रेंड में हमें एटलीस्ट अपर स्ट्रैडल में तो प्रॉफिट होगा, मे बी पॉसिबल है लोअर स्ट्रैडल लॉस करे, एंड डाउन ट्रेंड में एटलीस्ट लोअर स्ट्रैडल में हमें प्रॉफिट होगा। एंड पॉजिटिव पॉसिबल है कि अगर माइनर अप मूव या डाउन डाउन मूव हो तो उसमें एटीएम स्ट्रैडल भी हमें प्रॉफिट दे दे। सो, अगर हम तीनों स्ट्रैडल साथ में सेल करते हैं और कंबाइंड प्रीमियम पर 10 या 12 percent, ten to twelve percent का स्टॉप लॉस अगर हम लोग लगा दे तो sideways to mild trending move में हम प्रॉफिट बना सकते हैं। बट एक्सट्रीम ट्रेंडिंग मूव होगा तो हमें उसे स्टॉप लॉस लेके निकल जाना है। हमने ये मेथड पास्ट में डिटेल में कवर किया था ऑन आर ट्विटर हैंडल पे ऑलरेडी हमने शेयर किया है। आप डिस्क्रिप्शन आपको डिस्क्रिप्शन में ये मेथड का लिंक मिल जाएगा। तो जो भी हमारी ट्रिपल स्ट्रैडल रिलेटेड ट्वीट्स है वो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख ले, जिसमें हमने कुछ वेज एक्सप्लेन किए हैं कि हम कैसे ट्रिपल स्ट्रैडल यूज़ कर यूज़ कर सकते हैं। अगर नहीं समझ में आता है आपको तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बताएं, हम फ्यूचर वीडियोस में इसे डिटेल में कवर करेंगे। अब इस मेथड के कुछ इश्यूज हम लोग या जो प्रॉब्लम्स है वो समझ लेते हैं। एक तो इसमें स्लिपेजेस हायर हो सकते एज एज हम लोग सिक्स लेग्स एंटर करते हैं एंड दो लेग ऑलरेडी आईटीएम होते हैं। सेकंड इज ये स्ट्रेटेजी मैन्युअली ट्रेड करना पॉसिबल नहीं है, आपको इसके लिए एल्गो यूज करना पड़ेगा। एंड थर्ड इज अब trending move couple with IV spike अगर आता है तो उसमें हमें लॉसेस अब you know झेलने पड़ सकते हैं।
Thank you friends for listening. ये हमारी डिटेल्स है। हमारी वेबसाइट है स्केलियम इन्वेस्ट डॉट कॉम। आप हमारी यूट्यूब चैनल ऑप्शन Smart को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि फ्यूचर वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहे। आप हमें ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much.